Prabhas और कृति सेनन की मच अवेटेड फिल्म Adipurush का टीजर लॉन्च हो चुका है। साउथ के सुपरस्टार प्रभास ने खुद भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या में सरयू नदी के तट पर Adipurush का टीजर और फिल्म का नया पोस्टर लॉन्च किया। टीजर आने के बाद ऐसा लग रहा है जैसे बवाल हो गया, लेकिन फिल्म के टीजर में जो वीएफएक्स दिखाया गया है वो किसी छोटी फिल्म के एनिमेशन जैसा लग रहा है। Adipurush की कहानी रामायण पर बेस्ड है, मगर रामायण नहीं है। जैसा कि Adipurush के टीजर को देख करके समझ में आ रहा है कि मॉडर्न लाइफ के कैरेक्टर को रामायण के श्री राम जी, लक्ष्मण जी, हनुमान जी, माता सीता और रावण से कनेक्ट किया गया है। फिल्म में प्रभास श्री राम नहीं बल्कि राघव के रोल में नजर आएंगे। कृति सेनन की बात करें तो उन्होंने सीता का नहीं बल्कि जानकी का रोल किया है और सैफ अली खान की बात की जाए तो वो रावण नहीं बल्कि लंकेश नामक एक कैरेक्टर को प्ले करेंगे। इन सभी के फीचर्स राम, सीता, रावण, लक्ष्मण और हनुमान से मिलेंगे और इनके साथ भी वैसी ही घटनाएं घटित होंगी जैसे रामायण में हुआ था। Adipurush बवाल मचाने वाली थी। जिस तरह मॉडर्न लाइफ को रामायण काल से जोड़ा गया है उसके लिए डायरेक्टर ओम राउत की तारीफ बनती है। फिल्म में तकरीबन 250 करोड़ रुपए का वीएफएक्स इस्तेमाल हुआ है, लेकिन फिल्म के टीजर में वो वाली फीलिंग नहीं आ रही है जिसकी लोगों को बहुत ज़्यादा उम्मीद थी। कहने का अर्थ ये है कि वीएफएक्स के मामले में इस फिल्म ने उम्मीदों में पानी फेर दिया है। सैफ अली खान के लुक की बात करें तो सैफ अली खान का बाल बहुत छोटा छोटा रखा गया है और वो कहीं से भी रावण जैसी फीलिंग नहीं दे पा रहे हैं। अगर बात करें प्रभास की तो प्रभास को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे कि उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है और वो राम जैसी फीलिंग नहीं दे पा रहे हैं। लोगों का कहना है कि इस फिल्म में जो वीएफएक्स इस्तेमाल हुआ है वो किसी निम्न स्तरीय कार्टून फिल्म के जैसा हुआ है। इस फिल्म में और भी वीएफएक्स पे काम किया जा सकता था, लेकिन वीएफएक्स उतना अच्छा नहीं है। फिल्म का एनिमेशन किसी कार्टून फिल्म जैसा लग रहा है। कुल मिलाकर के लोगों का कहना यह है कि ओम राउत को इसके एनिमेशन, वीएफएक्स और सीजीआई पर अच्छे से काम करना चाहिए था। खैर, अब तो ये 12 जनवरी 2023 को ही पता चलेगा कि ये फिल्म लोगों को कितना पसंद आ रही है। फिलहाल इस फिल्म के टीजर के बारे में आप लोगों की क्या राय है, कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताएं।